पोषण ट्रैकर ऐप में बहुत बड़ा बदलाव। जी हाँ, जिस पल का, जिस अपडेट का आप सभी आंगनबाड़ी बहनें इंतज़ार कर रही थी, वो update finally Poshan tracker app की ओर से आ चुका है। जैसे कि आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट भी आ रहे थे कि क्या हम लोग जीरो से छः वर्ष के जो बच्चे हैं, जो पहले से रजिस्ट्रेशन किए गए हैं, उनका आधार वेरिफिकेशन उनके माता या पिता के आधार से कर सकते हैं। तो जी हाँ, अब आप लोग यहाँ पे इस अपडेट के बाद फाइनली जितने भी बच्चे हैं जीरो से लेकर छः साल के, उनके माता या पिता या पेरेंट्स के आधार से आप लोग उनका आधार वेरीफाई आसानी से कर पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ये जो अपडेट आया है वो कौन सा अपडेट है। तो जैसे कि यहाँ पे 14.2 का एक new version Poshan tracker app में अपडेट आ चुका है। इस अपडेट के आने के बाद आप लोगों की जितने भी प्रॉब्लम थी आधार वेरीफाई को लेकर, वो प्रॉब्लम अब यहाँ पे ख़त्म होने वाली है। जैसे कि यहाँ पे जितने भी बच्चे आप लोग रजिस्ट्रेशन किए हैं उन सभी का आधार वेरिफिकेशन उनके माता पिता या पेरेंट्स के आधार से कर सकते हैं। जैसे कि अभी तक आप लोग जितने भी बच्चों का न्यू रजिस्ट्रेशन कर रहे थे, सिर्फ उनका ही उनके माता पिता के आधार से आप लोग उनका रजिस्ट्रेशन और आधार वेरीफाई कर सकते थे। लेकिन अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि यहाँ पे जितने भी बच्चे हैं, चाहे वो टी एच आर वाले बच्चे हों या फिर जो भी जीरो से लेकर छः साल वाले बच्चे हों, उनका आधार वेरिफिकेशन उनके माता पिता या पेरेंट्स के आधार से कर सकते हैं। तो आज की ये अपडेट आप सभी आंगनबाड़ी बहनों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देख लीजिएगा। और अगर आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर भी कीजिए। और जो भी आंगनबाड़ी बहनें अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप लोगों का सपोर्ट मिलता रहे और हम आपके लिए इस प्रकार के नए नए वीडियोज़ लेके आते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। चलिए उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप लोग यहाँ पे अपने प्ले स्टोर में आ जाएंगे। जैसा कि मैं यहाँ पे आपको दिखा दूँ, प्ले स्टोर में आपको आ जाना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है पोषण ट्रैकर। पोषण ट्रैकर लिख के जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अपडेट का ऑप्शन आ चुका है। और यहाँ पे व्हाट्स न्यू में देख सकते हैं कि 22 जून 2022 का यहाँ पे अपडेट है। ये एकदम लेटेस्ट अपडेट है। यहाँ पे आपको पहले नंबर में मिल जाएगा Aadhaar update module for parents या गार्जियन, यानी कि जितने भी बच्चे हैं उनका आधार आप लोग पेरेंट्स या गार्जियन के आधार से कर सकते हैं। दूसरा अपडेट है माइनर बग फिक्सेस। और उसके बाद यहाँ पे आप लोग एरो पे क्लिक करके यहाँ पे इसका वर्जन भी चेक कर सकते हैं। 14.2 का ये न्यू वर्जन आ चुका है। तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ से आपको प्ले स्टोर में आके 14.2 का जो न्यू वर्जन आया हुआ है उसको अपडेट कर लेना है। चलिए मैं आपको यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन करके भी दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो को आप लोग लाइक करते रहिएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप अपडेट हो चुका है। अब सिंपली हम लोग इसको ओपन करते हैं।
तो जैसे ही आप लोग अपडेट करके ओपन कीजिएगा तो आपको यहाँ पे बेनिफिशरी वाला ऑप्शन मिल जाएगा। आपको बेनिफिशरी वाले पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे जितने भी बच्चे हैं जीरो से लेके छः वर्ष के, उन सभी का आधार वेरिफिकेशन बारी बारी से सभी का कंप्लीट कर लेना है। चलिए यहाँ पे मैं आपको टीएचआर वाले बच्चे का भी आधार वेरिफिकेशन करके दिखाऊंगा और यहाँ पे जो तीन से छः वर्ष के बच्चे हैं उनका भी आधार वेरिफिकेशन करके दिखाऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे तीन से छः वर्ष के जो बच्चे हैं उनमें से एक बच्चे का हम आपको आधार वेरिफिकेशन करके दिखाने वाले हैं कि आप लोग किस प्रकार से यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन कर पाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक बच्ची जो है जिसका नाम अमृता कुमारी है, तो इसी बच्ची का हम लोग आधार वेरिफिकेशन करने वाले हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट में आ जाना है और प्रोफाइल अपडेट में आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि पहले न्यू रजिस्ट्रेशन वाले बच्चे का ही यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन करने का ऑप्शन दिया गया था, लेकिन अब यहाँ पे पहले से रजिस्टर बच्चों का भी यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन का ऑप्शन आ चुका है। अगर बच्चे के पास आधार नहीं है तो आपको यहाँ पे क्या करना है, child does not have Aadhaar, तो आपको यहाँ पे हाँ वाले पे सिलेक्ट कर देना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे हाँ वाले पे सिलेक्ट करेंगे तो एक ऑप्शन और खुल के आ जाएगा, आधार नंबर ऑफ मदर, यानी कि आप यहाँ पे उसके माता का आधार नंबर डाल के वेरीफाई कर सकते हैं। अगर माता का आधार नंबर नहीं है तो फिर से आपको यहाँ पे क्लिक करना है, mother does not have Aadhaar, तो फिर से आपको यहाँ पे हाँ पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो माता का आधार का ऑप्शन है वो बंद हो जाएगा और यहाँ पे फादर या गार्जियन का आधार का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप यहाँ पे फादर या घर के जो भी गार्जियन है उनके आधार नंबर को यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो भी फादर या गार्जियन का आधार नंबर दिए हैं उनका यहाँ पे जन्म तिथि डाल देना है और जिस प्रकार से यहाँ पे आप लोग मेल फीमेल सेलेक्ट करते हैं उसको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको हेल्थ आईडी नहीं डालना है और यहाँ पे जो भी बच्चे का आप लोग डेट ऑफ बर्थ दिए होंगे वो सभी आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे हम एक बच्चे के माता के आधार से यहाँ पे वेरीफाई करके आपको दिखा देते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे उस बच्चे के माता का आधार नंबर डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पे जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसके माता का वो भी हमने डाल दिया है। डालने के बाद आपको अब क्या करना है, यहाँ पे नीचे जो सबमिट का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं इस सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। हमने ये प्रोफाइल अपडेट में आके ये सभी डिटेल्स और आधार की जानकारी भरी है, आपको भी प्रोफाइल अपडेट में आ जाना है और यहाँ पे उस बच्चे के माता या पिता का आधार नंबर डाल के आपको सबमिट कर देना है। अब आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे उसके नाम के ऊपर क्लिक करना है। नाम के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वेरीफाई करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे वेरीफाई वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग वेरीफाई वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वेरीफाई आधार का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे वेरीफाई आधार वाले पे क्लिक कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट, यानी कि उसके माता के आधार से यहाँ पे उसके बच्चे का आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे थोड़े समय के बाद जिसका भी अपने आधार वेरीफाई किया है उस बच्चे का यहाँ पे वेरीफाइड लिख के आ जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है, उसके माता के आधार से हमने वेरीफाई कर दिया है।
इसी प्रकार से आप लोग यहाँ पे जो भी टी एच आर वाले बच्चे हैं उसका भी यहाँ पे आधार वेरीफाई आसानी से कर सकते हैं। और टी एच आर का फॉर्म भरते समय हमको आधार वेरीफाई करना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो अब तो अब आप लोग सभी बच्चों के माता पिता के आधार से जितने भी बच्चों का रजिस्ट्रेशन आप लोग किए हैं उनका आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट कर लीजिएगा। चलिए यहाँ पे एक और बच्चे का हम आधार वेरिफिकेशन करके आपको दिखा देते हैं, जो कि यहाँ पे टी एच आर वाले बच्चे हैं। तो इसमें से किसी एक बच्चे का हम आधार वेरीफाई आपको करके दिखा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक टी एच आर वाली जो बच्ची है सुरभि कुमारी, फिर से हमको क्या करना है, यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट वाले पे क्लिक कर देना है। और प्रोफाइल अपडेट में आने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, बच्चे का आधार नहीं है तो यहाँ पे सिंपली आपको हाँ वाले पे क्लिक करना है। हाँ वाले पे क्लिक करने के बाद उसके माता का आधार का ऑप्शन आ जाएगा। माता का आधार नहीं है तो फिर से आपको यहाँ पे हाँ वाले पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे उसके फादर या गार्जियन का आधार का ऑप्शन आ जाएगा। चलिए यहाँ पे उसके माता का आधार नंबर है तो यहाँ पे फिर से हम उसके माता का आधार डाल के और डेट ऑफ बर्थ डाल के सबमिट करके आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे फिर से हमने टी एच आर वाले बच्चे का यहाँ पे जो उसके माता का आधार है उसको हमने डाल दिया है। यहाँ पे हमने उसके माता का जो भी आधार कार्ड पे डेट ऑफ बर्थ है उसको भी डाल दिया है। डालने के बाद फिर से हमको क्या करना है, यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, यहाँ पे सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद ये जो रिकॉर्ड है वो सफलतापूर्वक अपडेट हो चुकी है। और फिर से आपको क्या करना है, जिसका भी आपने प्रोफाइल अपडेट किया है उसके नाम के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे तो आधार वेरीफाई करने का ऑप्शन आ जाएगा, या फिर वेरीफाई आधार वाले जो होम पेज पे ऑप्शन है वहाँ से भी जाके आप, आप लोग आधार वेरीफाई कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे फिर से आधार वेरीफाई करने का ऑप्शन आ चुका है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे वेरीफाई आधार का ऑप्शन आ जाएगा और फिर से आपको यहाँ पे वेरीफाई आधार वाले पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है, यानी कि आप लोग जो भी उसके माता या पिता का आधार है उसी के आधार से आप लोग बच्चे का आधार वेरिफिकेशन आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। देख सकते हैं यहाँ पे सुरभि कुमारी जिसका हमने अभी-अभी उसके माता का आधार से उसका आधार वेरीफाई किया है, यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है। तो ये अपडेट काफ़ी अच्छी अपडेट है। आप लोगों को जो भी प्रॉब्लम आ रही थी आधार वेरिफिकेशन करने में, वो परेशानी अब आपकी ख़त्म हो चुकी है। अब आप लोग इस बच्चे का जो भी टी एच आर का फॉर्म है आसानी से भर सकते हैं। उम्मीद है हमने आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी बता दिया है किस प्रकार से आपको आधार वेरीफाई करना है। लोगों को अगर ये वीडियो पसंद आई हो, ये अपडेट पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जो भी आंगनबाड़ी बहनें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं हमारे चैनल को तो प्लीज़ आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।